तो बेसिकली ये एक इनफॉर्मल वीडियो है, इसमें कोई स्क्रिप्ट नहीं, कुछ नहीं, जस्ट ऐसे ही एक वीडियो बनाई है। इसमें आप लोगों को जस्ट ये बताना है कि बहुत सारे लोग मेरे से पूछ रहे थे कि हम हम freelancing स्टार्ट करना चाह रहे हैं तो हमें कौन सा skill सीखना चाहिए जो हमारे लिए बेस्ट है, ताकि हम उसी को आगे लेके चलें। तो इस वीडियो के अंदर सारी वही बात होने वाली है। तो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम soban tariq है और आप देख रहे हैं lets uncover. बहुत से लोगों के बार बार क्वेश्चन आ रहे थे कि सर हमें बताएं, हम freelancing स्टार्ट करना चाह रहे हैं तो हमें कौन से skill को फोकस करना चाहिए, किस skill को हमें आगे लेके जाना चाहिए जो कि हमारे लिए बेनिफिशियल हो सकता है इन the long run. तो ये सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें बताने से पहले मैं आप लोगों को ये बता दूं कि अगर आप मेरे चैनल के ऊपर नए आए हैं और पहली दफ़ा मुझे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि मैं मनी मेकिंग और freelancing से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस आप लोगों के लिए लेके आता हूं जो कि आप लोगों के हेल्पफुल हो सकती हैं ऑनलाइन अर्निंग स्टार्ट करने के लिए। तो पहले नंबर पर जो बात आती है वो ये है कि अगर आप freelancing के ऊपर आए हैं या ऑनलाइन अर्निंग के ऊपर आए हैं, ज़रूरी नहीं कि आप freelancing को सोच रहे हैं, आप जस्ट एक ये सोचें कि आप ऑनलाइन अर्निंग स्टार्ट करना चाह रहे हैं तो आप किस तरीके से करें और किस फील्ड को आप चूज़ करें। तो सबसे पहला चीज़ जो है वो ये कि आप जस्ट ये सोचें कि आपको पसंद क्या है। ये मैं आप लोगों को एक बड़ी आउटस्टैंडिंग चीज़ बता रहा हूँ आपकी लाइफ को आसान करने के लिए। सबसे बड़ी चीज़ है कि आप ये समझें कि आपको जो चीज़ पसंद है वो क्या है। अब पहले नंबर पे हम यहाँ पे बात करेंगे यूट्यूब की। आपको अगर कोई भी skill पसंद है, किसी भी skill से रिलेटेड आप आ, आपके अंदर एक पैशन है, अगर आप उसके बारे में सुनते हैं या सोचते हैं तो आपको एक बड़ा अच्छा फील होता है। ऐसी कौन सी चीज़ है, आप अपने बारे में ऐसा खुद सोचें। क्या आपको पबजी खेलने से दिल में सेटिस्फेक्शन आती है, या आपको मूवीज़ देखने से आती है, या फिर आप अगर कुकिंग कर रहे हैं उससे रिलेटेड आपको एक सेटिस्फेक्शन आती है। कोई हर इंसान की एक ऐसी स्पेसिफिक चीज़ लाजमी होती है जिसमें उसको ना एक दिल में सेटिस्फेक्शन उसके आती है कि यार ये जो चीज़ है ना ये मेरे लिए ज़बरदस्त है, और अगर काश मैं अगर इस तरह का कोई काम कर सकता तो मेरे लिए एक बड़ा आ, मतलब कि मेरे लिए हर चीज़ आसान होती बहुत ज़्यादा। तो पहले नंबर पे हम बात जो करने वाले हैं वो यूट्यूब की। जैसे कि आपको बताया, यूट्यूब के अंदर ये जितने भी चीज़ें हैं आप इन सब के ऊपर काम कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप मूवीज़ देखते हैं, नेटफ्लिक्स पे बहुत ज़्यादा मूवीज़ देखते हैं। तो पिछले दिनों मैं ये देख रहा था कि मैंने एक मूवी देखनी थी और मैंने सर्च किया यूट्यूब के ऊपर कि मुझे कुछ ऐसी मूवीज़ बताए कोई बंदा जो कि बहुत अच्छी हैं ताकि मैं उस तरह की मूवीज़ देख सकूं। अब मैं ढूंढता रह गया, मुझे चंद एक मूवीज़ मिली लेकिन वो मुझे इतना मज़ा नहीं आया। तो आप मूवीज़ के रिव्यूज़ बनाएं, जो मूवी आप देखते हैं आप उसके रिव्यू यूट्यूब के ऊपर डाल दें कि मैंने ये मूवी देखी, इसके अंदर ये था। तो आप ये भी बना सकते हैं कि top five adventure movies in twenty twenty. तो आपने जितनी इस साल के अंदर मूवीज़ देखी हैं एडवेंचर से रिलेटेड, आप उनको यूट्यूब के ऊपर एक रिव्यू के तौर पर डाल सकते हैं। आप स्पॉइल नहीं करेंगे कि आप उसे बता दें कि इस मूवी के अंदर हुआ क्या था, ये नहीं बताना। आप जस्ट उन्हें एक ओवरव्यू देंगे कि इस मूवी इस तरह की है और बहुत अच्छी है, अगर आप देखना चाहें तो। तो आप ये देखें कि आपका एक पूरा कैरियर जो है वो यूट्यूब की तरफ आ सकता है। आप इसमें कोई भी skill किस, आप यहाँ पे अगर हम बात लेते हैं कि अगर आप फुटबॉल के फुटबॉल को देखते हैं बहुत ज़्यादा, तो आप फुटबॉल के रिव्यूज़ देना शुरू कर दें। अगर आप खेलते अच्छे हैं तो आप लोगों को सिखाना शुरू कर दें ऑनलाइन। जैसे कि मैं freelancing करता हूँ तो मैं मेरी कोशिश है कि मैं हर किसी को freelancing सिखा सकूँ, जितनी मेरी नॉलेज है मैं हर किसी को पहुँचा सकूँ। तो आप सेम इसी तरीके से आप लोगों को जो चीज़ आपका दिल करता है, आप कुकिंग अच्छी करते हैं तो आप लोगों को वो सिखाएं। अब यहाँ पे बात आ गई कि ये तो सारी चीज़ें यूट्यूब से रिलेटेड है, तो हम freelancing के स्किल्स की आपसे पूछ रहे थे, तो सर मैं भी वो उस पर भी आता हूँ, आप टेंशन ना लें, उस पर भी आता हूँ। अब सेकंड नंबर की चीज़ ये है कि यही चीज़ आप अगर यूट्यूब के मतलब के एक वीडियो की शेप में आप ये सारा कंटेंट नहीं बनाना चाह रहे तो आप इसे लिख सकते हैं। आपकी कोई भी लैंग्वेज है, बेशक आप इंग्लिश में इंग्लिश बोलते हैं या आप उर्दू स्पीकिंग हैं या आप हिंदी बोलते हैं, जो भी बोलते हैं, आप अपनी एक वेबसाइट क्रिएट करें और उसी लैंग्वेज में जो आर्टिकल्स हैं वो लिखना शुरू कर दें। और करना आपने ये है कि आप जस्ट जो आपका एक पैशन है जिससे आपको खुशी होती है जो काम करके, अगर फॉर एग्जांपल मुझे पबजी खेलने में खुशी होती है तो मैं लोगों को बताऊंगा कि भाई मैं इस तरीके से पबजी खेलता हूँ और मैं इस तरीके से चिकन डिनर करता हूँ, तो मैं उसको एक रिटर्न फॉर्म में भी लेके आ सकता हूँ। यूट्यूब का फॉर्म मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। अब यूट्यूब के आप कितने बड़े बड़े गेमर्स देखते हैं, जैसे कि मॉर्टल है इंडिया का, हमारे यहाँ पे एक डक्की भाई है, तो ये सारे जो गेमर्स हैं इन्हीं गेम से ही ये लोग ऊपर गए। तो मतलब कि इनका जो पैशन था ये उसी के ऊपर इन्होंने काम किया है और वो आज कहाँ से कहाँ है। तो इसीलिए मैं आपको कहता हूँ कि अगर आप आपको शर्म आती है कि आप वीडियो नहीं बना सकते, आप अपना फेस दिखाए बगैर अपनी वॉइस भी रिकॉर्ड करके यूट्यूब पे डाल सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपकी वॉइस भी ना जाए तो आप जस्ट लिखना शुरू करें। बहुत से लोग हिंदी में, उर्दू में, जिनको इंग्लिश नहीं पढ़नी आती तो वो आर्टिकल्स पढ़ते हैं हिंदी या उर्दू के अंदर। अब हमारे यहाँ आप देखें बी बी सी उर्दू है और आप उसकी ज़रा ट्रैफिक चेक करें कि उसके ऊपर डेली का कितना व्यूअर आता है। उसके अलावा भी कुछ एक वेबसाइट्स हैं जो कि उर्दू में कंटेंट बनाती हैं और उनके ऊपर जो जो जिन लोगों को इंग्लिश नहीं पढ़नी आती तो ज़ाहिर बात है वो उर्दू में पढ़ेंगे। तो आप अपना जो भी skill है उससे रिलेटेड आप लिखना शुरू करें, वीडियोस बनाना शुरू करें, जो भी करना शुरू करें। अब यहाँ पे बात आती है कि आपने freelancing करनी है तो उसके लिए कौन सा skill आपको चाहिए जो आप लॉन्ग टर्म उसे लेके चल सकें। अच्छा, पहले तो आप लोगों ने ये चीज़ देखनी है कि कौन से ऐसे स्किल्स हैं जो कि लॉन्ग टर्म चल सकते हैं। अब यहाँ पे आपको मैं, अब आप सोच रहे होंगे क्या चीज़ है जो लॉन्ग टर्म चल सकती है। छोटी सी एग्जांपल से आप लोगों को बताता हूँ। मैंने डाटा एंट्री से, वेब स्क्रैपिंग से मैंने काम स्टार्ट किया था, तो मैं भी ईमेल्स वगैरह फाइंड करके देता था, लीड जनरेशन करता था।
लीड जनरेशन को एक अलग चीज़ है, वेब स्क्रैपिंग एक अलग चीज़ है। तो मेरा फोकस जो था वो वेब स्क्रैपिंग के ऊपर था। तो ऐसा ऐसा ये हुआ कि जो काम मैं करके दे रहा था, मैंने देखा कि वो काम ना बहुत ज़्यादा कम होता गया, उससे रिलेटेड जॉब्स भी बहुत ज़्यादा कम आती रहीं। अब इस वक्त बहुत ज़्यादा कम आती हैं वेब स्क्रैपिंग की जॉब्स, आती हैं लेकिन बहुत कम आती हैं। तो बाद में मुझे पता चला कि जो काम मैं मैनुअल करता था उस काम का जो एक पूरा एक टूल बन चुका है और वो टूल फ्री में वो काम करके दे देता है उस क्लाइंट को। आ, मतलब कि अब मैंने आपको एक लास्ट वीडियो के अंदर मैंने आप लोगों को टूल बताए थे जो कि फ्रीलांसर्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर दूंगा, आप वो वीडियो देख लेंगे तो आपको समझ आएगी। एक ऐसा टूल मैंने आप लोगों को उस वीडियो के अंदर बताया था कि जिसके अंदर मैं जब मैं खुद काम करता था तो मुझे दो से तीन घंटे लग जाते थे वो काम करने में, और उस टूल ने वो काम जस्ट दो मिनट का कर दिया। अब आप खुद बताएं कि कहाँ दो घंटे और कहाँ दो मिनट। तो आप इस चीज़ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि स्किल्स किस तरीके से आपको इम्प्रूव करना चाहिए। मैंने उसी तरीके से अपने स्किल्स को इम्प्रूव कर रहा हूँ। अब आप देखें कि अगर फॉर एग्जांपल अगर आप ऐसे skill को ढूंढते हैं जो कि आप चाहते हैं कि लॉन्ग टर्म चले, तो आपका वो skill ऑब्वियसली थोड़ा सा मुश्किल होगा। ऐसा नहीं है कि वो skill इतना ज़्यादा आसान होगा कि आप उसे यूं चुटकी में सीखेंगे और उसको सेल करना शुरू कर देंगे, ऐसा नहीं है। उसको सीखने के लिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। अब एक और वीडियो भी मैं आप लोगों के लिए बनाऊंगा जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप हर चीज़ जो skill सीखना चाह रहे हैं वो फ्री में किस तरीके से सीख सकते हैं। अगर आपको वीडियो चाहिए तो कमेंट करें, मुझे बताएं कि आप इंटरेस्टेड हैं, तो मैं उससे रिलेटेड लाजमी एक वीडियो बनाऊंगा जो वो बड़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होगी, आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। जहाँ जहाँ से चीज़ें मैं लर्न करता हूँ वही सारी चीज़ें आपको बताऊंगा। तो अब आपको मैं सजेस्ट ये करता हूँ कि आप ड्रॉप शिपिंग से रिलेटेड, जैसे कि मैंने एक वीडियो भी बनाई थी जिसके अंदर मैंने आप लोगों को बताया था कि आप पांच ऐसे स्किल्स हैं जो ड्रॉप शिपिंग से रिलेटेड आप सीख ले तो आगे चंद सालों में ये काम बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है। तो वो शॉपिफाई से रिलेटेड आप चीज़ें सीखें, आप ड्रॉप शिपिंग से रिलेटेड चीज़ें सीखें। मैंने भी कुछ वीडियोस बनाई है, आप मेरे चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं, वरना आपको यूट्यूब पे उससे रिलेटेड बहुत ज़्यादा कंटेंट मिल जाता है। आप उसके अलावा वेब डेवलपमेंट सीखें। वेब डेवलपमेंट में ऑलरेडी बहुत ज़्यादा कंपटीशन है, लेकिन जब भी कोई एक नया स्टार्टअप शुरू होता है ऑब्वियसली उसको एक वेबसाइट चाहिए होती है और एक खूबसूरत वेबसाइट चाहिए होती है, तो आप वो चीज़ क्रिएट करके दे सकते हैं। इसकी डिमांड आप ये कह सकते हैं कि बहुत सारे लोग इसको सीख रहे हैं, लेकिन उसी तरह से इसकी डिमांड भी इंक्रीज़ हो रही है। तो आप फाइवर के ऊपर देख सकते हैं कि लातादाद लोग बैठे हुए हैं जो चीज़ें सेल कर रहे हैं, लेकिन इसके इसके जो ऑर्डर्स हैं वो आप बाहर से भी ले सकते हैं, गूगल से पकड़ सकते हैं ऑर्डर्स। अगर आप वो भी चाहते हैं, एक बड़ा सीक्रेट वे है मेरे जहन में अभी भी आया है, अगर आप वो चाहते हैं कि उस तरह की वीडियो एक बनाऊँ तो कमेंट में बाकायदा नाम बताइएगा, पिछली वीडियो का भी इसका भी, कि ये चीज़ आपने वीडियो के अंदर कही थी, इस इस पर वीडियो बनाए, तो मैं बनाऊंगा इंशाअल्लाह ताला ज़रूर। कुछ ऐसे स्किल्स मैं आप लोगों को बताऊंगा जैसे कि आप वेबसाइट्स के डिज़ाइन होते हैं, you x you I design होते हैं कि आपने एक टेम्पलेट्स क्रिएट करने होते हैं जिसके अंदर आप वेबसाइट का, वेबसाइट तो बाद में बनती है लेकिन उससे पहले उसका एक डिज़ाइन बनता है, तो आप वो डिज़ाइन बनाना सीख सकते हैं।
आप बहुत सारे ऐसे काम हैं जो कि आप जो मुश्किल काम है ना वो सीखें। मोबाइल ऐप डेवलपमेंट सीख लें, आई ओ एस डेवलपमेंट सीख लें, ये सीखें तो ये चीज़ें बड़ी मुश्किल हैं। लेकिन अगर आप ऑब्वियसली हर बंदा इस मुश्किल स्किल्स की तरफ नहीं जा सकता, तो आप स्टेप बाय स्टेप चलें, जैसे कि मैं चला था। मैंने भी ये सारी चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता छोटा छोटा करके मैंने एक एक महीना दे के मैंने ये सारे स्किल्स सीखे। कुछ स्किल्स को बहुत ज़्यादा टाइम लग गया, जैसे कि मैंने आपको अपनी एक पहले एक वीडियो में बताया था, जब मैंने ये काम शुरू किया था freelancing में, सबसे पहले मैंने एस ई ओ लर्न की थी। तो एस ई ओ लर्न करते हुए मुझे सात महीने लग गए थे और सात महीने तक मैंने एक रुपया अर्न नहीं किया एस ई ओ से, सीरियसली। तो आप ये देखें कि वो skill मेरे मुझे जब मुश्किल लगता था क्योंकि मैं नया नया आया था, लेकिन अब मुझे ऐसे लगता है कि वो बिल्कुल बच्चों वाला skill है। लेकिन फिर भी मुश्किल चीज़ें हैं, जितनी मुश्किल चीज़ सीखेंगे उसके पैसे उतने मिलेंगे और वो उतना लॉन्ग टर्म चलेगी। मुश्किल चीज़ें जब भी आप डाटा एंट्री के ऊपर काम कर रहे हैं, वेब स्क्रैपिंग के ऊपर काम कर रहे हैं, ऑब्वियसली ये छोटे स्किल्स हैं, आज नहीं तो कल कोई एक सॉफ्टवेयर इन सारे स्किल्स की जगह ले लेगा। तो सजेस्ट आप लोगों को मैं यही करूँगा। बाकी अगर आप लोग अभी इन स्किल्स से अर्निंग करना चाह रहे हैं तो आप अर्निंग कर सकते हैं। ये मैं नहीं कह रहा कि आपको यहाँ पे अर्निंग नहीं मिलेगी, अर्निंग मिल जाएगी, लेकिन अगर लॉन्ग टर्म लेके चाह रहे हैं, लॉन्ग टर्म सोच रहे हैं, तो मेरे नज़दीक इन स्किल्स की इतनी ज़्यादा वैल्यू नहीं है इन the long run. तो ये जस्ट एक इनफॉर्मल सी वीडियो थी। अगर आप मेरा फाइवर से रिलेटेड एक रिव्यू देखना चाह रहे हैं, जो मैंने पाँच साल फाइवर के ऊपर काम करने के बाद एक मैंने रिव्यू दिया था, <laughs> तो वो रिव्यू आप देख सकते हैं। उस, उसका लिंक मैं आप लोगों को यहीं कहीं शो कर रहा हूँ, उस पर क्लिक करें और आप रिव्यू देखें। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक भी कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।